तो इस वीडियो में गाइस मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि क्या आपको नाइकी के जो क्वेस्ट सीरीज़ के शूज़ है वो बाय करना चाहिए या फिर नाइकी के जो विनफ्लो सीरीज़ है वो जो शूज़ है वो बाय करना चाहिए। अब कौन सा बेटर आपके लिए हो सकता है, किस पर्पस के लिए कौन सा शूज़ ज़्यादा बेटर है, कितने प्राइस पे आपको लेना चाहिए, ये सब कुछ गाइस मैं आपको इस वीडियो में जो है वो बताने वाला हूँ। तो वीडियो पूरा एंड तक देखते रहना ताकि आपको सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाए। तो चलिए गाइस देखते हैं कि कौन से शूज़ आपके लिए जो है वो बेटर रह सकते हैं एंड कौन से शूज़ कितने प्राइस पे आपको जो है वो बाय करना चाहिए। तो सबसे पहले गाइस मैं आपको कुछ जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो बता देता हूँ। तो अभी गाइज आपको मैक्सिमम वेबसाइट पे नाइकी के क्वेस्ट 4 रनिंग शूज़ जो है वो देखने को मिलेंगे, फिर आपको क्वेस्ट 5 मिल जाएंगे एंड फिर जो सबसे लेटेस्ट है क्वेस्ट सीरीज़ के वो है गाइज नाइकी के quest 6 running shoes and इस पे गाइज आपको बहुत ही कम जो डिस्काउंट्स है वो देखने को मिलेंगे। तो मैक्सिमम डिस्काउंट्स आपको quest 4 and quest 5 running shoes पे जो है वो मिल जाएंगे। वही अगर मैं विनफ्लो सीरीज़ की बात करूँ तो यहाँ पे गाइज आपको Nike Winflo 9 shoes generally देखने को मिलेंगे जिसके ऊपर डिस्काउंट्स रहेंगे। अब प्राइस जो है वो फ्लक्चुएट होता रहता है बट यहाँ पे आपको जो डिस्काउंट्स है वो मिल जाएंगे। फिर विनफ्लो 10 जो कि सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग एंड सबसे ज़्यादा डिस्काउंट यहाँ पे आपको जो है वो मिल सकता है। एंड जो सबसे लेटेस्ट है वो है गाइज यहाँ पे नाइकी के विनफ्लो 11 जिसका प्राइस बहुत ज़्यादा है एंड गाइज यहाँ पे आपको डिस्काउंट मिलने के जो चांसेस है वो काफ़ी कम रहेंगे। ठीक है, तो इस सेल में आप टारगेट कर सकते हो नाइकी क्वेस्ट 4 या फिर क्वेस्ट 5 एंड विनफ्लो सीरीज़ में आप टारगेट कर सकते हो नाइकी विनफ्लो 9 या फिर विनफ्लो 10। बट जो सबसे बेस्ट डील हो सकती है वो आपको मिल सकती है नाइकी के क्वेस्ट 5 रनिंग शूज़ पे एंड विनफ्लो के विनफ्लो 10 शूज़ के ऊपर। ठीक है, because ये दो शूज़ है वो इस सेल में काफ़ी ट्रेंडिंग है एंड इस सेल में हमें इनका जो प्राइस है वो काफ़ी कम मिल रहा है। तो इसके ही बीच में गाइस आपको जो कन्फ्यूजन है वो हो सकता है कि ये वाला लिया जाए या फिर इसको जो है वो परचेस किया जाए। ठीक है, अब क्या डिफरेंस है गाइस इन शूज़ में एंड कौन सा बेटर हो सकता है, चलिए जानते हैं। अब देखो गाइस सबसे पहले एंड सबसे बड़ा डिफरेंस तो है गाइस प्राइसिंग का डिफरेंस। जो क्वेस्ट सीरीज़ है ये थोड़ी सस्ती सीरीज़ है एंड जो विनफ्लो सीरीज़ है इसका प्राइस आपको जो है वो थोड़ा ज़्यादा जो है वो जनरली जो है वो देखने को मिल जाएगा। 1000-1500 का डिफरेंस आपको आराम से जो है वो इन शूज़ के बीच में हमेशा जो है वो देखने को मिल रहा होगा। इसके अलावा गाइस जो क्वेस्ट सीरीज़ है इसका डिज़ाइन जो है वो आपको काफ़ी डिफरेंट मिलेगा as compare to Winflo series. जो क्वेस्ट सीरीज़ है इनका जो फ्रंट से जो टो बॉक्स है गाइस ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो नैरो होता है, तो अगर आपका वाइट फुट है तो आपको थोड़ा जो है वो डिस्कम्फर्ट हो सकता है, बट अगर आपके नॉर्मल साइज़ के पैर है तो आपको काफ़ी कंफर्टेबल भी ये जो शूज़ है वो लग सकता है। इन शूज़ में गाइस एक खासियत होती है कि यहाँ पे गाइस आपको साइड में जो बैंड्स है वो मिल जाते हैं, जिससे गाइस जो शूज़ है वो बहुत ही अच्छी तरीके से जो है वो लॉक हो जाते हैं एंड बहुत ही बढ़िया फिटिंग मिलती है इन शूज़ में। जैसे क्वेस्ट 5 में यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस बैंड्स का जो यूज़ है वो किया हुआ है। वही गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो जो क्वेस्ट 4 है यहाँ पे इन थ्रेड्स या फिर फ्लाई बैंड्स बोल सकते हैं इनका यूज़ जो है वो किया हुआ है। इससे गाइस जो लेसेस है वो बहुत ही अच्छे से टाइट हो जाती है एंड मिड फुट को आपको बहुत ही अच्छी जो फिटिंग है वो मिलेगी एंड ऐसा लगेगा कि मतलब सही सा शूज़ पहना है एंड मज़ा आ रहा है पहनने के बाद, ठीक है। तो ये आपको क्वेस्ट सीरीज़ में जो है वो मिल जाता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है इन शूज़ की। बाकी अगर ग्रिपिंग की बात करें गाइस तो यहाँ पे हार्ड रबर मिल जाता है, जिससे बहुत अच्छी ग्रिप आपको मिल जाएगी। मिडसोल की अगर मैं बात करूँ गाइस तो मिडसोल की जो थिकनेस है वो डिसेंट है, प्रेस करोगे तो प्रेस हो जाता है, बट मैं ये भी नहीं बोलूँगा कि बहुत ही सॉफ्ट मिडसोल है, थोड़ा हार्डर साइड पे आपको यहाँ पे जो है वो मिडसोल फील होगा। तो अगर आप डेली वेयर करना चाहते हो तो एक अच्छा ऑप्शन जो है वो रह सकता है, बट रनिंग पर्पज़ से लेना चाहते हो गाइस तो जो एनर्जी बैक वो सब मिलना जो है वो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है इन शूज़ में। बाकी अगर आपको डेली यूज़ करना है, थोड़ा बहुत ही रनिंग करना है, डेली रनिंग नहीं करते हो तो अच्छा ऑप्शन हो सकता है गाइस ये शूज़। बाकी पहनने के बाद मुझे तो गाइस ये जो शूज़ है वो कंफर्टेबल लगता है, चाहे वो Quest 4 हो या फिर Quest 5 हो, बट बेटर आपके लिए जो है वो अभी Quest 5 जो है वो रह सकता है। इनका जो मिडसोल है वो थोड़ा सॉफ्टर है एज़ कम्पेयर टू Quest 4, तो जो 5 है वो बेटर ऑप्शन आपके लिए जो है वो रह सकता है, ठीक है। वेट की अगर मैं बात करूँगा इस तो UK 11 मैंने जो है वो बुलाया था, उनका जो वेट है वो ऑलमोस्ट 336 ग्राम्स के आसपास जो है वो मुझे देखने को मिला था। तो वेट भी बहुत ज़्यादा नहीं है, लाइट वेट में भी हम इन्हें जो है वो नहीं डाल सकते, मीडियम वेट है, बट इतना ज़्यादा वेट आपको जो है वो फील नहीं होगा आपको इन शूज़ में, ठीक है। तो ये थे गाइज हमारे क्वेस्ट सीरीज़ के शूज़। वही अगर विनफ्लो की मैं बात करूँ गाइज तो Winflo 10 आपके लिए जो है वो बेस्ट रह सकता है, Winflo 9 से बेटर Winflo 10 है, तो आप इनके लिए जो है वो जा सकते हो। यहाँ पे गाइज इनकी एक खासियत है कि यहाँ पे आपको गाइज एयर कुशनिंग जो है वो मिल जाती है, जो कि एक काफ़ी प्रीमियम इंसोल है एंड ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है as compare to Quest series. तो ये जो है गाइज रनिंग के लिए बहुत ही अच्छा जो शू है वो रह सकता है, because इसकी जो कुशनिंग है वो ज़्यादा बेटर है as compare to Quest series के शूज़। एंड अगर आप इसे प्रेस भी करोगे तो ईजिली ये जो है वो प्रेस हो जाता है। साथ ही में रनिंग में भी आपको एनर्जी बैक का जो फील है वो आएगा एंड रनिंग में गाइज आपका जो परफॉर्मेंस है वो बढ़ सकता है इन शूज़ की वजह से। इसके अलावा अगर मैश की बात की जाए गाइस तो यहाँ पे ओवरऑल जो मैश की क्वालिटी है वो भी अच्छी है। यहाँ पे आपको जो होल्स है वो दिए हुए हैं, जिससे ब्रीदिंग जो है वो अच्छी हो जाती है इन शूज़ में। एंड गाइज यहाँ पे आपको जो ग्रिप है वो भी अच्छी मिल जाती है, या फिर नाइकी के कोई भी शूज़ आप देखोगे तो वहाँ पे आपको जो ग्रिप है अच्छी मिल जाती है। एंड ये जो ग्रिप है गाइज वो जल्दी जो है वो घसती नहीं, अगर आप लॉन्ग टाइम भी यूज़ करोगे तो ऐसे कोई प्रॉब्लम जो है वो नहीं आएगा, आपको अच्छी ग्रिप जो है वो मिलने वाली है इन शूज़ में। अगर वेट का मैं बात करूँ गाइज तो 320 ग्राम के आसपास गाइज मुझे जो इनका वेट है वो देखने को मिला। एंड दोनों क्वेस्ट एंड जो विनफ्लो है दोनों का जो साइज़ है वो UK 11 ही था। एंड आप जो वेट का डिफरेंस है वो देख सकते हो, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। बट जो विनफ्लो सीरीज़ है गाइज ये आपको और थोड़ा जो लाइट वेट है वो लगेंगे, because जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन है वो काफ़ी अच्छा हुआ है इन शूज़ में। अगर स्टेबिलिटी की मैं बात करूँ गाइज तो दोनों शूज़ में आपको अच्छी स्टेबिलिटी मिल जाएगी, चाहे वो Quest 5 हो या फिर विनफ्लो, ऐसा कोई प्रॉब्लम आपको जो है वो नहीं आएगा। बट एक चीज़ है, अगर आप रनिंग पर्पज़ से लेना चाहते हो तो विनफ्लो सीरीज़ जो है वो आपके लिए ज़्यादा बेटर जो है वो होगी, because इसका जो मिडसोल है वो ज़्यादा बेटर है as compare to Quest series. तो इनके लिए आप जो है वो जा सकते हो। अगर आप डेली वेयर के लिए शू बाय करना चाहते हो या फिर थोड़े बहुत स्पोर्ट्स खेलते हो, थोड़ा बहुत ही रनिंग करना है एंड आपको एक अच्छा सा शू चाहिए तो फिर आप Quest 5 या फिर 4 के लिए जो है वो जा सकते हो, because इनका जो प्राइस है वो भी काफ़ी कम है एज़ कम्पेयर टू Winflo, तो एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए जो है वो रह सकता है। बट अगर आप एकदम रनिंग के लिए ही शू बाय करना चाहते हो तो फिर आप जो है वो Winflo के लिए जा सकते हो। इनका भी आप डेली यूज़ कर सकते हो, बट रनिंग के लिए ज़्यादा हेल्पफुल आपको जो है वो रहेंगे एंड एज सच आपको कोई प्रॉब्लम भी जो है वो नहीं आएगा आपको इन शूज़ में रनिंग के लिए। एंड अगर मैं प्राइसिंग की बात करूँ गाइस, तो अगर आप Quest series के लिए जा रहे हो तो 2500 के अंदर अगर आप इन शूज़ को बाय करते हो तो एक बहुत ही अच्छी डील आपको जो है वो मिल सकती है, चाहे वो Quest 5 हो या फिर Quest 4। Quest 4 तो अभी भी काफ़ी कम प्राइस पे अवेलेबल है, तो इसके लिए आप जा सकते हो। एंड Quest 5 guys 2.5 के अंदर मिलता है, तो एक बहुत अच्छी डील आपके लिए रहेगी। वही Winflo की अगर मैं बात करूँ गाइस, तो ये शूज़ अगर आपको 3000 से 3.5 के बीच में मिलते हैं तो एक बहुत ही अच्छी प्राइस हो सकती है एंड इस पर आराम से आप इन शूज़ को जो है वो बाय कर सकते हो। मैंने खुद इन शूज़ को जो है वो लिया हुआ है, जब डिलीवर हो गए तो तब मैं आपको दिखा दूंगा। इसके पहले मैंने लिया था बट जो कलर है वो अच्छा नहीं लगा था तो मैंने रिटर्न कर दिया एंड ये वाला कलर जो है वो बुलाया हुआ है, तो वो आएगा तो मैं आपको दिखा दूंगा। बट ये शूज़ जो है वो बहुत अच्छे है। बाकी फिर अगर आप Winflo 11 की बात करें तो ये ज़्यादा ही फिर एक्स्ट्रा रनर्स के लिए जो है वो रहेंगे, प्रोफेशनल रनर वगैरह के लिए, तो उनके लिए रहेंगे। ये भी शूज़ मैंने बुलाया है, इसके भी रिव्यूज़ आपको जो है वो देखने को मिलेंगे। बट अभी के टाइम Winflo 10 एंड Quest 5 के लिए आप जो है वो जा सकते हो। अगर बजट कम है तो आप Quest 5 के लिए जो है वो जा सकते हो या फिर Winflo के लिए जा सकते हो। अगर बजट का कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर दोनों में से कोई भी एक चूज़ करना होता तो मैं Winflo 10 को जो है वो चूज़ करता एंड बाय करता। बाकी अगर आपका कम बजट है तो ये भी शू आपके लिए अच्छा रह सकता है एंड इसमें भी गाइज आपको ऐसा कोई भी जो प्रॉब्लम है वो फेस नहीं होगा, बट बेटर ये ऑप्शन आपके लिए जो है वो रह सकता है, ठीक है। बाकी गाइज इन शूज़ की जो डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट के लिंक्स है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जहाँ पे भी आपको सस्ता मिलता है वहाँ से आप इन शूज़ को जो है वो बाय कर सकते हो। एंड बाय करने के बाद क्या क्या चेक करना है ताकि ओरिजिनल या फिर फेक का डिफरेंस पता चले, इसका भी वीडियो मैंने बनाया है, वो भी आप देख सकते हो, उससे भी आपको सारी जो चीज़ है वो समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइज, मिलते हैं ऐसी और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।